डियर स्टूडेंट, अगर आपको भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है और क्रॉप करना है। तुरंत पाँच सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, Rajasthan बोर्ड का हो या अदर किसी भी बोर्ड का हो, या क्लास छः से बारह IIT-JEE NEET या फिजिक्स Chemistry Biology मैथ के इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौ से बारह के बच्चों के लिए Live Classes Hindi Medium और English Medium में चल रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे इस एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। डाउटनट के इस एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।
नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं और 2021 की बोर्ड exam में शामिल हैं तो ये वीडियो आपको शुरू से अंत तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कक्षा दस हिंदी और कक्षा दस हिंदी का जो चैप्टर ग्यारह है और चैप्टर बारह है तो उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देखना है और बाकी के चैप्टर के वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं। उन सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम चैप्टर ग्यारह और चैप्टर बारह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर चैप्टर ग्यारह है आपके एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न। तो इसके भी मैंने पांच very very most important question लिए हैं जो आपके दो हज़ार इक्कीस की बोर्ड exam में पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपको दिया है कि पंडित प्राणांतक की क्या विशेषता बताई गई है, यानी पंडित प्राणांतक की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं वो आपको इसमें लिखनी है। तो इसका आंसर क्या आएगा आपके कि पंडित प्राणांतक प्रसाद प्रसिद्ध वेद हैं, जब तक वह रोगी को औषधि नहीं देते, दवाइयाँ नहीं देते, तभी तक वह संसार के कष्ट उठाता है और उनकी दवा मिलते ही उसकी स्वर्गवास का सुख तुरंत प्राप्त हो जाता है। चिंता पर चढ़ते समय भी वह उनके उपकार नहीं भूलता। तो ये आंसर आपको इसमें लिखना है। Very very most important question है, दो हज़ार इक्कीस की बोर्ड exam में क्वेश्चन आपके पूछा जा सकता है। उसके बाद में प्रश्न नंबर दो है आपके, लेखक ने देवालय बनाने का विचार क्यों त्याग दिया, यानी जो लेखक हैं उन्होंने देवालय बनाने का विचार क्यों त्याग दिया, तो वो आपको इसमें बताना है। तो अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के कारण लोग देवालयों की अपेक्षा उपेक्षा करेंगे, यह सोचकर लेखक ने देवालय बनाने का विचार छोड़ दिया। यानी अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के कारण लोग देवालयों की उपेक्षा करेंगे, यह सोचकर लेखक ने देवालय बनाने का विचार है वो छोड़ दिया। उसके बाद में प्रश्न नंबर तीन आपको दिया है कि लेखक ने पाठशाला बनने पर ईश्वर को धन्यवाद क्यों दिया।
लेखक ने पाठशाला बनने पर ईश्वर को धन्यवाद क्यों दिया? तो इसका आपको रीजन लिखना है। तो इसका आंसर क्या आएगा आपके, पाठशाला बनाने के लिए लेखक के पास धन नहीं था, यानी पाठशाला बनाने के लिए लेखक के पास धन नहीं था। ईश्वर की कृपा से ही मित्रों से सहायता के रूप में धन प्राप्त हुआ तथा विद्यालय के लिए एक से एक अच्छे अध्यापक उपलब्ध हो सकें। ईश्वर के अनुग्रह से ही अपने नाम को स्थायी रखने की लेखक की जो अभिलाषा है वो पूर्ण हो सकी। यानी पाठशाला बनाने के लिए लेखक के पास धन नहीं था, ईश्वर की कृपा से ही मित्रों से सहायता के रूप में धन प्राप्त हुआ और विद्यालय के लिए एक अच्छे से अच्छे अध्यापक उपलब्ध हो सके। ईश्वर के अनुग्रह से ही अपने नाम को स्थायी रखने की लेखक की जो अभिलाषा थी वो पूर्ण हो सकी। प्रश्न नंबर चार आपको दिया है कि लेखक ने अपना नाम संसार में स्थिर रखने के लिए क्या क्या सोचा। Very very most important question है। संसार में अपना नाम स्थिर रखने के लिए लेखक ने पहले देवालय, फिर पुस्तकें लिखने और अंत में पाठशाला बनाने के बारे में सोचा। तो संसार में अपना नाम स्थिर रखने के लिए लेखक ने क्या क्या सोचा? सबसे पहले उन्होंने देवालय बनाना चाहा, उसके बाद में पुस्तकें लिखने और अंत में पाठशाला बनाने के बारे में सोचा। ये आपको इसमें लिखना है। उसके बाद में प्रश्न नंबर पाँच आपको दिया है। प्रश्न नंबर पाँच भी आपके इस चैप्टर का वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है कि भारतेंदु को हिंदी गद्य का जनक क्यों कहा जाता है? ये प्रश्न आपके 2021 की बोर्ड एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा कि भारतेंदु को हिंदी गद्य का जनक क्यों कहा जाता है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का हिंदी गद्य के स्वरूप निर्माण में अत्यधिक योगदान है, इसी कारण उनको हिंदी गद्य का जनक कहा जाता है। यानी भारतेंदु हरिश्चंद्र का हिंदी गद्य के स्वरूप निर्माण में अत्यधिक योगदान है, इसी कारण उनको हिंदी गद्य का जनक कहा जाता है। उसके बाद में अगला चैप्टर है आपके ईदगाह, यानी बारह का पार्ट है आपके ईदगाह, जिसमें पहला क्वेश्चन मैंने लिया है वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो आपके 2021 की बोर्ड एग्जाम में इस क्वेश्चन के जो आने के चांस है वह है 99 प्रतिशत, यानी ये क्वेश्चन आपके आ सकता है। इसमें आपको क्या पूछा गया है कि हामिद के चरित्र की कोई तीन विशेषताएं बताइए। इसमें आपको बताना है कि हामिद है, हामिद नाम का कोई लड़का है इस चैप्टर में, और उसके चरित्र की आपको कोई तीन विशेषता बतानी है। तो पहला एक नंबर पर क्या है कि आसवा आशावान हामिद आशा की भावना से भरा है, यानी आशावान हामिद है वो आशा की भावना से भरा है, इसके बल पर वह सभी कठिनाइयों से लड़ सकता है। दो नंबर पर जो विशेषता दी गई है कि हामिद संवेदनशील है, वह बातों को गहराई से समझता है। कि हामिद क्या है, संवेदनशील है, वह बातों को गहराई से समझता है। और तीन नंबर पर जो विशेषता बताई गई है कि कम उम्र में ही उसमें उत्तरदायित्व की भावना आ गई, कम उम्र में ही उसमें उत्तरदायित्व की भावना है वो उसमें आ गई थी। तो ये तीन विशेषताएं आप सभी को अच्छे से याद करनी है। उसके बाद में दूसरा प्रश्न भी आपके very very most important question है। क्वेश्चन क्या है कि हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या-क्या तर्क दिए। हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या-क्या तर्क दिए, कौन-कौन से तर्क दिए। तो इसमें पहला तर्क क्या दिया कि चिमटा है वो खिलौना है, बंदूक तथा फकीर के चिमटे की तरह उसका प्रयोग हो सकता है। दो नंबर पर क्या तर्क दिया कि जमीन पर गिरने पर टूटेगा नहीं, जबकि मिट्टी के खिलौने टूट जाएंगे। तीसरा तर्क क्या दिया कि उसका चिमटा बहादुर है, शेर है, वह आग पानी में डटा रहता है। उसके बाद में प्रश्न नंबर तीन, ईदगाह कहानी की कथा वस्तु की क्या विशेषता है। तो ईदगाह जो कहानी है उसकी कथा वस्तु की क्या क्या विशेषता है। तो ईदगाह कहानी की कथा वस्तु प्रसिद्ध त्योहार ईद पर आधारित है। इसमें हामिद तथा अन्य बच्चों का चरित्र चित्रण बाल मनोविज्ञान से प्रभावित है। उसके द्वारा चिमटा खरीदना इस बात को सिद्ध करने वाला है। उसके बाद में प्रश्न नंबर चार आपको दिया है कि प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या है। यह आपके शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या है, धनपत राय। क्या नाम है, धनपत राय। और उसके बाद में प्रश्न नंबर पाँच आपको दिया है कि हामिद के अलावा ईदगाह कहानी के किस पात्र ने आपको सर्वाधिक प्रभावित किया है। यानी हामिद के अलावा ईदगाह कहानी के इस पात्र में, इस पाठ में आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किसने किया है, उसका आपको, उसके बारे में आपको बताना है। तो हामिद के अलावा हमको सर्वाधिक प्रभावित करने वाला पात्र है अमीना। अब अमीना कौन है इसके बारे में आपको बताना है। वह हामिद की बूढ़ी दादी है, हामिद के माता पिता नहीं हैं, वह हामिद को पाल रही है, वह गरीब है, उसे त्यौहार मनाने की चिंता है। इतनी उम्र होने पर भी वह घर का काम करती है, खाना बनाती है और सिलाई करके घर का खर्च चलाती है। तो ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको चैप्टर ग्यारह और चैप्टर बारह के जितने भी आपके वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो आपके दो हज़ार इक्कीस की बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, मैंने सारे क्वेश्चंस आपको करवा दिए हैं। इनके अलावा आपकी दो हज़ार इक्कीस की बोर्ड एग्जाम में एक भी क्वेश्चन अलग नहीं आएगा। तो ये सारे क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं।